अस्सलाम वालेकुम, welcome to Kharedari। मेरा नाम तैयब है। दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि इस वीडियो में हम अपने मोबाइल फ़ोन से डाटा रिकवर करना सीखेंगे। इससे पहले मैं एंड्रॉयड में डाटा रिकवर करना सिखा चुका हूँ। इसके अलावा अगर आपके लैपटॉप या कंप्यूटर की हार्ड डिस्क से डाटा डिलीट हो गया तो उसको भी हम काफ़ी ईजिली रिकवर कर सकते हैं। लेकिन मोर इम्पॉर्टेंटली हम अपने iPhone से डाटा रिकवर करेंगे। काफ़ी दफ़ा ऐसा होता है कि आपका सिस्टम क्रैश हो जाता है, सॉफ्टवेयर करप्ट हो जाता है या आपके फ़ोन में किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम आ जाता है जिसकी वजह से आपका डाटा लूज़ हो जाता है, तो उनको कैसे रिकवर करना है सब चीज़ें इस वीडियो में डिटेल से बताऊंगा। तो मेक श्योर वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको एग्जैक्टली पता चल सके कि आपको किन स्टेप्स को फॉलो करना है और किस तरह आप अपने गुमे हुए डिलीटेड डाटा को, क्रैश्ड डाटा को रिकवर कर सकते हैं। इससे पहले कि हम वीडियो को स्टार्ट करें, चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट videos के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकें। इंस्टाग्राम पे जाके ज़रूर फॉलो कर लें क्योंकि वहाँ पे कोई भी लेटेस्ट अपडेट होती है तो मैं सबसे पहले देता हूँ। अब आप लोगों को ज़्यादा बोर नहीं करता और हम चलते हैं अपने iPhone से डाटा रिकवर करने। तो इसके लिए सबसे पहले जाना है आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे आपको इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है iMyFone dot com और यहाँ पे data recovery software को सिलेक्ट कर लेना है। इन केस आपको ये सॉफ्टवेयर अच्छा लगे और आप इसको यूज़ करना चाहें तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ पे जाके डायरेक्टली भी इस लिंक पे जा सकते हैं। अब जैसे ही आप यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको दो तरह के ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। ये सॉफ्टवेयर विंडोज़ के लिए भी अवेलेबल है, मैकबुक के लिए भी अवेलेबल है। क्योंकि मेरे पास मैकबुक है तो मैंने इसको मैकबुक के लिए डाउनलोड किया हुआ है। अब इसका फ्री वर्जन भी है और पेड वर्जन भी है। फ्री वर्जन में आपको बहुत सारा कम डाटा रिकवर होकर मिलेगा, जबकि पेड वर्जन में आपको हर चीज़ ऑलमोस्ट देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पे अगर हम इसको बाय करना चाहते हैं तो यहाँ पे बाय नाउ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका ईयरली प्लान भी आ जाएगा, मंथली प्लान भी आ जाएगा और लाइफ टाइम भी प्लान आ जाएगा। अगर आप एक दफ़ा डाटा रिकवर करना चाहते हैं तो आप मंथली प्लान ले सकते हैं, लेकिन अगर आप कोई शॉपकीपर हैं तो डेफिनेटली आप इनका लाइफ टाइम प्लान लें, वो आपको काफ़ी सस्ता पड़ेगा। और अच्छी खबर यह है कि इस वक्त यहाँ पे दस परसेंट का ऑफ भी चल रहा है, तो आप इसको भी अवेल कर सकते हैं। अब चलते हैं ज़रा हम अपने फ़ोन की तरफ और मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे इस वक्त हमारे पास कौन-कौन सा डाटा है। तो यहाँ पे इस वक्त हमारे पास फ़ोटोज़ फोल्डर में मैंने कुछ फ़ोटोज़ लेके रखी हुई हैं, जिस तरह ये फ़ोटो है, इसके अलावा ये फ़ोटो है, ये फ़ोटो है और इसके अलावा भी इस फ़ोन में कुछ और फ़ोटोज़ थी। देखते हैं कि ये फ़ोटोज़ हम रिकवर कर पाते हैं या नहीं कर पाते। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट ऑल करता हूँ और इन सबको डिलीट कर देता हूँ और यहाँ से डिलीट हो गई। इसके बाद हम इसको डिलीटेड में से भी जाकर डिलीट करते हैं और देखते हैं कि भाई क्या बनता है। डिलीटेड में डिलीट करने के बाद आपको ये फ़ोटोज़ रिकवर होकर मिलती हैं या नहीं मिलती हैं। तो यहाँ से भी मैंने इनको डिलीट कर दिया। अब इस वक्त हमारे फ़ोन में और कुछ भी नहीं है, किसी भी एल्बम में कोई भी फ़ोटो अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे अगर मैं आपको एल्बम्स दिखाता चलूँ तो यहाँ पे सब ज़ीरो फ़ोटोज़ हैं। इसके अलावा यहाँ पे हमारे पास किसी किस्म के कोई contacts अवेलेबल नहीं है, कोई मैसेज वगैरह अवेलेबल नहीं है, बिल्कुल क्लीन फ़ोन है। जो हमारे पास इस फ़ोन में डाटा था वो हमने सब डिलीट कर दिया है। अब आपको इसको कनेक्ट करने का बड़ा सिंपल सा तरीका है। आपके पास एक केबल होनी चाहिए जो कि आपके लैपटॉप या कंप्यूटर से कनेक्ट हो जाए। अब मैकबुक है तो मेरे पास सी टाइप टू लाइटनिंग है, अगर आपके पास विंडोज़ कंप्यूटर है तो U S B to C type भी चलेगी। आपको कर लेना अपने फ़ोन को कनेक्ट। अब जैसे ही आप कनेक्ट करेंगे और इस सॉफ्टवेयर को जब आपने डाउनलोड कर लिया होगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके पास निकल के सामने आएगा।
अब जैसे ही ये सॉफ्टवेयर खुलेगा तो आपके पास इस तरह का कुछ इंटरफेस निकल के आएगा। यहाँ पे होम का ऑप्शन है, साथ ही साथ फ़ोन रिकवरी में जाके आप बहुत सारे ऑप्शंस को सिलेक्ट कर सकते हैं। आप अपनी डिवाइस से भी डाटा को रिकवर कर सकते हैं, साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं कि आई क्लाउड से आप डाटा रिकवर करें तो आप वो भी काफ़ी इजीली कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे रिकवर फ्रॉम आई ट्यून्स भी है, अगर आपके पास आपके फ़ोन का बैकअप हुआ हुआ है और वो करप्ट हो गया, किसी तरीके से नहीं खुल रहा, एक्सीडेंटली कुछ भी हो गया, तो भी आप आई ट्यून के बैकअप से भी अपने डाटा को रिकवर कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे फिक्स सिस्टम का भी ऑप्शन है, अगर आपका फ़ोन रिकवरी मोड में फंस गया है, ऑन ऑफ होने लग गया है या एप्पल लोगो पे फंस गया है तो उसको भी ये सॉफ्टवेयर ठीक कर सकता है। मोर इंपॉर्टेंटली यहाँ पे आप अपने सिर्फ फ़ोन से ही डाटा को रिकवर नहीं कर सकते, आप अपने लैपटॉप की हार्ड ड्राइव से भी डाटा को रिकवर कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ है, यानी कि ये एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसमें आपको हर चीज़ का सोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा इजीली देखने को मिल जाएगा। अब चलते हैं हम ज़रा होम पे और फ़ोन रिकवरी पे चलते हैं। यहाँ पे हम अपनी डिवाइस से डाटा को रिकवर करने की कोशिश करते हैं, नेक्स्ट करते हैं। तो यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आते हैं, मैं इन सबको चेक कर देता हूँ ताकि कुछ भी है भाई इस फ़ोन में तो हमें निकल के सामने आए। और यहाँ पे हम इसको स्कैन करते हैं। अब जैसे ही हम इसको स्कैन का ऑप्शन देते हैं, ये कहते हैं भाई अपने फ़ोन पे अपना पासकोड डालें। तो यहाँ पे हमारे फ़ोन का पासकोड है ऑल ज़ीरो, मैंने वो डाल दिया। और जैसे ही हम अपने पासकोड डाला तो इसने फ़ोन को स्कैन करना शुरू कर दिया। तो यहाँ पे हमारे फ़ोन की स्कैनिंग शुरू हो चुकी है। और यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाता चलूँ तो लेफ़्ट साइड पे हमारे काफ़ी सारे ऑप्शंस आ गए हैं। अब देखते हैं हमें इनमें से कुछ रिकवर होकर मिलता है या नहीं मिलता। तो फाइनली भाई हमारा डाटा यहाँ पे काफ़ी सारा रिकवर हो चुका है। अब जो जो चीज़ें हमने डिलीट कर दी थी देखते हैं वो मिला है कि नहीं मिला। तो सबसे पहले यहाँ पे फ़ोटोज़ इसने कुछ निकाली हैं और यहाँ पे वो सब फ़ोटोज़ आ चुकी हैं जो कि हमने इस फ़ोन से डिलीट कर दी थी। इसके अलावा यहाँ पे कुछ ऐप फ़ोटो है। इसके अलावा हमें क्या मिला है, यहाँ पे कुछ मैसेज भी हमें मिल चुके हैं, जो फ़ोन में मैसेज थे वो भी आ चुके हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अब इस, इन फ़ोटोज़ को आप अपनी डिवाइस में भी रिस्टोर कर सकते हैं और अपने कंप्यूटर में भी रिकवर कर सकते हैं। It depends on you. More importantly यहाँ पे आप अपने पीसी से भी डाटा रिकवर कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको एग्जिट कर रहा हूँ क्योंकि हमारा डाटा रिकवर हो चुका है, बल्कि मैं इसको अपनी डिवाइस में रिस्टोर कर लेता हूँ और यहाँ पे नेक्स्ट करते हैं, देखते हैं हमारे डिवाइस में ये सारा सामान वापस से आता है या नहीं आता। तो यहाँ पे रिस्टोर इन प्रोग्रेस आ गया हमारी डिवाइस में। इसके अलावा यहाँ पे आप बहुत सारे काम कर सकते हैं। आप आईट्यून से डाटा रिकवर कर सकते हैं, आप आईक्लाउड से डाटा रिकवर कर सकते हैं। तो डेफिनेटली एक ऑल इन वन सॉफ्टवेयर है आपके data recovery के लिए और मस्ट यूज़ करना चाहिए। इन केस आप इसको ख़रीदने में इंटरेस्टेड हो या इसको चेकआउट करने में इंटरेस्टेड हो तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ पे जाके इसको चेकआउट कर सकते हैं। डेफिनेटली ये एक वर्थ इट सॉफ्टवेयर है। अब यहाँ पे हमारा फ़ोन रिस्टोर हो रहा है, तो जैसे ही फ़ोन रिस्टोर होते हैं हम चेकआउट करते हैं कि हमारा डाटा हमारे फ़ोन में वापस आ गया है या नहीं आया। हमारा फ़ोन यहाँ पे ऑन हो चुका है और मैंने यहाँ पे पासवर्ड लगा लिया है। अब यहाँ पे भी थोड़ा सा प्रोसेसिंग में टाइम लगेगा। लेट्स सी कि हमारा डाटा यहाँ पे फ़ोन में अवेलेबल होता है या नहीं होता।
तो हमारा फ़ोन भाई यहाँ पे दोबारा से स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे हमारे फ़ोन में हमारा सारा डाटा वापस आ चुका है। जो फ़ोटोज़ हमने रिकवर की थी वो डिवाइस में वापस आ चुकी हैं। तो डेफिनेटली ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी और आपकी काफ़ी हेल्प होगी इस सॉफ्टवेयर को यूज़ करने में और अपना डाटा रिकवर करने में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसको प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। इन केस इस सॉफ्टवेयर में इंटरेस्टेड हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, आप जाके इस सॉफ्टवेयर को चेकआउट कर सकते हैं और ख़रीद भी सकते हैं। और मेक श्योर वहाँ पर डिस्काउंट कोड ज़रूर लगाइएगा ताकि आप लोगों का कुछ फ़ायदा हो सके। अगली वीडियो तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इस सॉफ्टवेयर के बारे में मज़ीद कुछ जानना हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।